प्रिय विद्यार्थियों, आज हम कक्षा ग्यारह हिंदी की पाठ्यपुस्तक अंतरा भाग एक के गद्य खंड के अध्याय आठ में वर्णित कहानी जिसका शीर्षक है उसकी माँ के रचनाकार पांडेय बेचन शर्मा उग्र का परिचय प्राप्त करने जा रहे हैं। साहित्यकार पांडेय बेचन शर्मा उग्र का जन्म सन 1900 ईस्वी में हुआ। आपका जन्म ग्राम चुनार, जिला मिर्जापुर, उत्तर प्रदेश में हुआ। आइए हम पांडेय बेचन शर्मा उग्र के परिचय के बारे में बिंदुवार जानकारी प्राप्त कर लेते हैं। पांडेय बेचन शर्मा उग्र का जन्म सन 1900 ईस्वी में हुआ। आपका जन्म उत्तर प्रदेश के मिर्जापुर जिले के चुनार नामक ग्राम में हुआ। साहित्यकार पांडेय बेचन शर्मा उग्र का जन्म चुनार नामक ग्राम, जिला मिर्जापुर, जो उत्तर प्रदेश में स्थित है, में सन 1900 ईस्वी में हुआ। परिवार में अभावों के कारण उन्हें व्यवस्थित शिक्षा पाने का सुयोग नहीं मिला, जैसा कि परिवार आर्थिक अभावों से घिरा हुआ था। परिवार में आर्थिक अभाव होने के कारण उन्हें व्यवस्थित रूप से शिक्षा पाने का सुयोग नहीं मिल पाया, मगर अपनी नैसर्गिक प्रतिभा और साधना से उन्होंने अपने समय के अग्रणी गद्य शिल्पी के रूप में अपनी पहचान बनाई। जैसा कि साहित्यकार पांडेय बेचन शर्मा उग्र नैसर्गिक प्रतिभा के धनी थे। नैसर्गिक प्रतिभा के धनी होने के साथ साथ उन्होंने अनवरत रूप से साहित्य की साधना भी की। इस प्रकार से अपनी नैसर्गिक प्रतिभा और साधना से उन्होंने अपने समय के अग्रणी गद्य शिल्पी के रूप में अपनी पहचान बनाई। अपने तेवर और शैली के कारण उग्र जी अपने समय के चर्चित लेखक रहे। जैसा कि उनकी शैली और उनकी, उनके तेवर जैसा उनकी रचनाओं में हमें दिखाई पड़ते हैं, उनकी शैली के कारण, उनके तेवर के कारण उग्र जी अपने समय के चर्चित लेखकों में से एक रहे हैं। अपने तेवर और शैली के कारण उग्र जी अपने समय के चर्चित लेखक रहे। अपने कवि मित्र निराला की तरह उन्हें भी पुरातन पंथियों के कठोर विरोध का सामना करना पड़ा। जैसा कि कवि निराला जी को भी, साहित्यकार निराला जी को भी पुरातन पंथियों के कठोर विरोध का सामना करना पड़ा था, उसी प्रकार से इनके मित्र निराला की तरह इनको भी पुरातन पंथियों के कठोर विरोध का सामना करना पड़ा। पुरातन पंथी पुरातन पंथी इस प्रकार के जो पुरातन में पुरानी परंपराएं, मान्यताएं, विचार इत्यादि में बहुत अधिक बहुत अधिक विश्वास करते हैं और उन्हीं पर चलने के लिए सदैव मार्गदर्शन प्रदान करते हैं। इस प्रकार से अपने कवि मित्र निराला की तरह उन्हें भी पुरातन पंथियों के कठोर विरोध का सामना करना पड़ा। पत्रकारिता से उग्र जी का सक्रिय संबंध था। पत्रकारिता के कार्य में वे पूरी तरह से निपुण थे और सक्रिय रूप से उनका संबंध था। वे आज विश्वामित्र, स्वदेश, वीणा, स्वराज्य और विक्रम के संपादक रहे, लेकिन मतवाला मंडल के प्रमुख सदस्य के रूप में उनकी विशेष पहचान है। उनकी विशेष पहचान मतवाला मंडल के प्रमुख सदस्य के रूप में जानी जाती है। पांडेय बेचन शर्मा उग्र की प्रमुख रचनाएं इस प्रकार से है। उग्र जी ने शताधिक कहानियां लिखी है। सौ से अधिक उनके द्वारा कहानियों की रचना की गई है। पंजाब की महारानी रेशमी पोली इमारत, पंजाब की महारानी रेशमी पोली इमारत, चित्र विचित्र कंचन सी काया, चित्र विचित्र कंचन सी काया, काल कोठरी ऐसी होली खेलो लाल, काल कोठरी ऐसी होली खेलो लाल, कला का पुरस्कार आदि कहानियों के रूप में संकलित है। इन द्वारा रचित उपन्यास इस प्रकार से है। उग्र जी ने अनेक यथार्थवादी उपन्यासों की रचना की। चंद हसीनों के खतूत, चंद हसीनों के खतूत, बुधवा की बेटी, बुधवा की बेटी, दिल्ली का दलाल, दिल्ली का दलाल, मनुष्यानंद आदि आप द्वारा रचित उपन्यास है। आप द्वारा रचित उपन्यासों में चंद हसीनों के खतूत, बुधवा की बेटी, दिल्ली का दलाल, मनुष्यानंद आदि प्रमुख है। कहानी और उपन्यास के अतिरिक्त आत्मकथा, संस्मरण, रेखाचित्र आदि के क्षेत्रों में भी उनकी लेखनी गतिशील रही। उन्होंने आत्मकथा लिखी, संस्मरण लिखे, रेखाचित्र लिखे, कहानियां लिखी, उपन्यास लिखे। इस प्रकार से बहुमुखी प्रतिभा के धनी साहित्यकार के रूप में आपने अपनी अमिट छाप छोड़ी है। उनकी आत्मकथा अपनी खबर साहित्य जगत में बहुचर्चित है। उनकी जो आत्मकथा है आप अपनी खबर साहित्य जगत में बहुचर्चित है। उन्होंने महात्मा ईसा नाटक, उन्होंने नाटक लिखा जिसका शीर्षक है महात्मा ईसा, और ध्रुव धारण ये खंड काव्य, ध्रुव धारण नाम का खंड काव्य भी आप द्वारा रचा गया है, की भी रचना की है। इस प्रकार उन्होंने महात्मा ईसा नाटक की रचना की है और ध्रुव धारण खंड काव्य की भी रचना की है। बहुमुखी प्रतिभा के धनी पांडे बेचन शर्मा उग्र जी द्वारा आत्मकथा, संस्मरण, रेखा चित्र, जीवनी, नाटक, खंड काव्य इत्यादि विभिन्न विधाओं पर रचनाएं की है और इस प्रकार से आप बहुमुखी प्रतिभा के धनी साहित्यकार कहे जाते हैं। उग्र जी की कहानियों की भाषा सरल है, अलंकृत और व्यवहारिक है, जिसमें उर्दू के व्यावहारिक शब्द भी अनायास ही आ जाते हैं। अगर हम भाषा की बात करें तो आपकी भाषा सरल है, जिसे कोई भी पाठक सहजता से ही समझ सकता है। आपकी भाषा अलंकृत और व्यवहारिक है। आपने उर्दू के शब्दों का भी समावेश किया है। इस प्रकार से उर्दू के व्यवहारिक शब्द भी अनायास ही आपकी भाषा में देखे जा सकते हैं। भावों को मूर्तिमंत करने में इनकी भाषा अत्यधिक सजीव और सशक्त कही जा सकती है। आपकी भाषा इस प्रकार से सहजता, सरलता से अभिव्यक्त होती है कि वह पाठक को पूरी तरह से अपने भाव के साथ में, अपने विचार के साथ में, उस रचना विशेष के साथ में जोड़ लेती है। भावों को मूर्तिमंत करने में आपकी भाषा अत्यधिक सजीव और सशक्त कही जा सकती है, जो पाठक के मर्म स्थल पर सीधा प्रहार करती है, जो पाठक के मर्म स्थल पर, पाठक के हृदय स्थल पर सीधा जुड़ाव करती है। इस प्रकार जो भी पाठक आपकी रचनाओं को पढ़ता है वह उन रचनाओं के साथ बहुत शीघ्र ही अपना जुड़ाव कर लेता है। भावों के अनुरूप इनकी शैली भी व्यंग्यपरक है, यानी आपकी शैली के साथ साथ भावों की प्रस्तुति में जो व्यंग्य विशेष रूप से देखने को मिलता है वह भी करारा और पैना है। भावों के अनुरूप इनकी शैली भी व्यंग्य परक है। इनकी कहानियों में उसकी माँ, सांप, कला का पुरस्कार, जल्लाद और देशभक्त आदि विशेष रूप से प्रसिद्ध है। उसकी माँ कहानी के बारे में हमारी पाठ्य पुस्तक में कहानी जिसका शीर्षक है उसकी माँ, जिसके रचनाकार है पांडेय बेचन शर्मा उग्र, दी गई है। पांडेय बेचन शर्मा उग्र प्रेमचंद युगीन कहानीकार है, इसलिए उस समय की मुख्य प्रवृत्ति समाज सुधार इनकी कहानियों में भी मौजूद है। जैसा कि प्रेमचंद युगीन कहानीकार होने के नाते आपकी कलम भी प्रमुख रूप से समाज सुधार को ही अपना विषय बनाती है और समाज सुधार के लिए ही अपनी अभिव्यक्ति करती है। उग्र प्रेमचंद युगीन कहानीकार है, इसलिए उस समय की मुख्य प्रवृत्ति समाज सुधार थी और इसी कारण से, इसी के परिणाम स्वरूप आपकी लेखनी के माध्यम से समाज सुधार की कहानियां अभिव्यक्त हुई है। उसकी माँ कहानी देश की दुरावस्था से चिंतित युवा पीढ़ी के विद्रोह को एक नए रूप में प्रस्तुत करती है। जो कहानी हम पढ़ने जा रहे हैं जिसका शीर्षक है उसकी माँ, यह कहानी देश की दुरावस्था से चिंतित युवा पीढ़ी के विद्रोह को नए रूप में प्रस्तुत करती है। युवा पीढ़ी विद्रोह कर रही है और इस विद्रोह को करते हुए वह अपने मन में किस प्रकार का आक्रोश पाले हुए है, उसकी अभिव्यक्ति इस कहानी के माध्यम से हमें देखने को मिलेगी। यह युवा पीढ़ी देश की दुरावस्था का जिम्मेदार शासन तंत्र को मानती है तथा इस शासन तंत्र को उखाड़ फेंकना चाहती है। युवा पीढ़ी मानती है कि देश में जितनी भी दुरावस्था है, जो बुरी व्यवस्था है, उसकी जिम्मेदार शासन तंत्र है, उसका जिम्मेदार शासन तंत्र है। और यह युवा पीढ़ी इस प्रकार के देश में दुरावस्था उत्पन्न करने वाले शासन तंत्र को ही उखाड़ कर फेंकना चाहती है तथा इस शासन तंत्र को उखाड़ फेंकना चाहती है। दुष्ट व्यक्ति नाशक राष्ट्र के सर्वनाश में अपना योगदान ही इस पीढ़ी का सपना है। यथार्थ के तूफानों से बेपरवाह यह पीढ़ी जानती है कि नष्ट हो जाना तो यहाँ का नियम है। युवा पीढ़ी इस बात को बहुत अच्छी तरह जानती है कि नष्ट हो जाना तो यहाँ का नियम है। जिसने जन्म लिया है वह निश्चित रूप से मृत्यु को प्राप्त करेगा, जो उत्पन्न हुआ है वह तो नष्ट भी होगा ही। इस प्रकार यथार्थ के तूफानों से बेपरवाह यह पीढ़ी जानती है कि नष्ट हो जाना तो यहाँ का नियम है। जो संवारा गया है वह बिगड़ेगा ही, जो खिला है वो झरेगा ही, जो उत्पन्न हुआ है वो समाप्त होगा ही। इस प्रकार से जो संवारा गया है वह बिगड़ेगा ही। हमें दुर्बलता के डर से अपना काम नहीं रोकना चाहिए। कर्म के समय हमारी भुजाएं दुर्बल नहीं, भगवान की सहस्त्र भुजाओं की सखियां हैं। जब हम कोई भी काम करें, किसी भी प्रकार के कर्म में हम प्रवृत्त हों, तब हमारी भुजाएं दुर्बलता का एहसास नहीं करें। कर्म करते समय हमारी भुजाएं दुर्बल होने के बजाय सबल होनी चाहिए, प्रबल होनी चाहिए, बलयुक्त होनी चाहिए। कर्म के समय हमारी भुजाएं दुर्बल नहीं होनी चाहिए, उनमें बल होना चाहिए। कर्म के समय हमारी भुजाएं दुर्बल नहीं, भगवान की सहस्त्र भुजाओं की सखियां हैं।
नई पीढ़ी का यह विद्रोही स्वर जहां राजसत्ता से विद्रोह की मसाल लिए खड़ा है, वहीं पूर्ववर्ती पीढ़ी का बुद्धिजीवी समाज अपनी सुविधा के लिए राजसत्ता के तलवे चाटने के लिए तैयार है। यहाँ पर दो पीढ़ियों के बारे में बात की जा रही है, नई पीढ़ी और एक नई पीढ़ी से पूर्ववर्ती पीढ़ी का बुद्धिजीवी समाज। नई पीढ़ी है, उसका स्वर विद्रोह से भरा हुआ है, वह विद्रोही स्वर के साथ में राजसत्ता से विद्रोह करने की मसाल लेकर के खड़े हैं। वे कहते हैं कि राजसत्ता से पूरी तरह से सही सही काम करने के लिए ही प्रेरित किया जाना चाहिए। उनका कहना है कि राजसत्ता सही कार्य नहीं कर रही है और उसके विरुद्ध मसाल लेकर के यह नई पीढ़ी खड़ी है। नई पीढ़ी का यह विद्रोही स्वर जहां राजसत्ता से विद्रोह की मसाल लिए खड़ा है, तो वहीं दूसरी ओर नई पीढ़ी से पूर्ववर्ती पीढ़ी का जो बुद्धिजीवी समाज है वह अपनी सुविधा के लिए राजसत्ता के तलवे चाटने के लिए तैयार है। नई पीढ़ी तो राजसत्ता के विरुद्ध विद्रोही स्वर के साथ में हुंकार भर रही है, जबकि पूर्ववर्ती पीढ़ी का जो बुद्धिजीवी समाज है वह राजसत्ता के तलवे चाटने के लिए तैयार है। ऐसा अंतर इसलिए है क्योंकि पूर्ववर्ती पीढ़ी का बुद्धिजीवी समाज चाहता है कि उसकी सुविधाएं यथावत बनी रहे, उनकी सुविधाओं में किसी प्रकार की कोई कटौती नहीं हो, और इसी कारण से यह जो पूर्ववर्ती पीढ़ी का बुद्धिजीवी समाज है यह राजसत्ता के तलवे चाटने के लिए भी तैयार है। लेकिन नई पीढ़ी ऐसा करने के लिए कतई तैयार नहीं है। नई पीढ़ी तो विद्रोह का स्वर भर उठी है और इस विद्रोह के स्वर के साथ में राजसत्ता के साथ विद्रोह की मसाल लिए खड़ी है। इन दोनों के बीच खड़ी है एक मां, नई पीढ़ी और पूर्ववर्ती पीढ़ी का बुद्धिजीवी समाज। इन दोनों के बीच में खड़ी है एक मां जो अपना बेटा चाहती है, अपना लाल और उसकी खुशहाली चाहती है। एक मां इन दोनों के बीच में खड़ी है जो अपना बेटा चाहती है और उसकी खुशहाली चाहती है। समाज के दो सिरों के बीच खड़ी ममतामयी मां लाख कोशिशों के बावजूद व्यवस्था की चक्की से अपने बेटे को बचा नहीं पाती। ये जो माँ है यह ममतामयी माँ है। ममतामयी यह चाहती है कि उसके बेटे को हर प्रकार से प्रयास करके बचा लिया जाए, लेकिन वह अपने बेटे को बचा नहीं पाती। समाज के दो सिरों के बीच में यह ममतामयी माँ खड़ी हुई है और यह ममतामयी माँ लाख कोशिश करती है व्यवस्था की चक्की से अपने बेटे को बचाने की, लेकिन फिर भी वह बचा नहीं पाती है। पूरी कथा में व्याप्त तत्कालीन जनमानस, स्वाधीनता आंदोलन तथा मां की ममता का सजीव चित्रण पाठक को उद्वेलित करता है।
इस पूरी की पूरी कहानी में तत्कालीन जनमानस की जानकारी हमें प्राप्त होती है। स्वाधीनता आंदोलन बहुत ही सक्रियता से चल रहा है। बहुत सारे लोग जिनके हृदय में देशभक्ति की भावनाएं उमड़ती घुमड़ती है, जो देशभक्ति के भावनाओं से भरे हुए हैं, वे सक्रिय रूप से स्वतंत्रता आंदोलन में, स्वाधीनता आंदोलन में भागीदारी करते हैं। पूरी कथा में व्याप्त तत्कालीन जनमानस, स्वाधीनता आंदोलन तथा मां की ममता का सजीव चित्रण पाठक को उद्वेलित करता है। प्रिय विद्यार्थियों, आज हमने साहित्यकार पांडेय बेचन शर्मा उग्र का परिचय प्राप्त किया है, इनके कृतित्व और व्यक्तित्व की जानकारी प्राप्त की है। अगले वीडियो में हम साहित्यकार पांडेय बेचन शर्मा उग्र द्वारा रचित कहानी जिसका शीर्षक है उसकी माँ से संबंधित वीडियो लेकर शीघ्र ही आपके समक्ष उपस्थित होंगे। तब तक बहुत बहुत नमस्कार।